कहानी की सुलवात में हम समुद्र में एक बड़े से सिप को देखते हैं, जिसका एक कर्मचारी सिप के बॉटम में कैद एक बड़े से सार्प को खाना खिलाता है, और साथ में वो उस सार्प को एक सीरम भी लगाता है, जिससे उस सार्प की आखे पिली हो जाती है, अगले सीन वो जिस खाने का पीछा करके यहां पहुंचा होता है वो इसी बड़े सार्क के खाने का कुछ अंस होता है इसके बाद वो बड़ी सार्क उससे खुद को आजाद करने को कहती है और बदले में वो उसे धेर सारा खाना देने का वादा करती है इस बात पर वो छोटा सार्क मान जाता है और वो उस बड़ी सार्क के पिंजरे का दरवाजा खोल देता है दरवाजा खुलते ही बड़ी सार्क पिंजरे को तोड़ कर खुद को आजाद कर लेती है इसके बाद वो बड़ी सार्क बोलती है कि मेरा बदला लेने का समय आ गया है और वो उस छोटी सार्क के साथ वहां से निकल पड़ती है अगले सीन में हम पिंग कलर की एक छोटी मचली को देखते हैं जिसका नाम पी होता है वो किसी से जान बचा कर भाग रहा होता है और भागते भागते वो एक छोटी से चटान के पास जा कर रूख जाता है तभी एक बड़ी सी परचाई उसकी तरफ बढ़ती है लेकिन ये कोई बड़ी सार्क नहीं बलकि पी का बेटा होता है दरसल पी अपने बेटे के साथ खेल रहा होता है और ये दोनों खूब मस्ती करते हैं इसके बाद पी अपने बेटे के साथ वहाँ से आगे बढ़ जाता है जहां उसे एक केकड़ा मिलता है जिसका नाम पी अरे होता है जो वहाँ के चटान पे खड़ा होकर उनके इलाके के निगरानी कर रहा होता है कुछ आगे बढ़ने पर उन्हें एक नीली मचली मिलती है ये पी की मा होती है जो पी और उसके बेटे से मिलकर बहुत खुस होती है वहाँ से कुछ आगे बनने पर उन्हें एक नीली और एक तीन आख वाली मचली मिलती है जो पास के गुपा में घुमने के लिए जा रहे होते हैं ये सुनकर पी का बेटा उन लोगों के साथ चलने को कहता है लेकिन पी उन के साथ जाने से मना कर देता है क्योंकि उसने आज अपनी पत्नी केंडरिया को वादा किया था कि वो उसे बाहर घुमने के लिए ले जाएगा इसलिए वो अपने बेटे को उन लोगों के पास ही छोड़ कर वहाँ से निकल जाता है दूसरी तरफ हम उस बड़ी सार को देखते हैं जिसका नाम ट्रॉय होता है वो पी के इलाके में आ जाता है और अपनी साथ वाली छोटी मचली से कहता है कि उसे यहाँ पर पंदरसों से भी ज़्यादा अलग-अलग नसल की छोटी मचलीयों की गंद आ रही है जिनका सिकार करके उसे बहुत मजाएगा इसके बाद वो अपने दोस्तों के पास जाता है और उनके साथ मिलकर पी के इलाके के उपर हामला करने का प्लैन बनाता है ट्रॉय की बाते सुनकर उसके दोस्त बहुत खुश होते हैं दूसरी तरफ हम पी को देखते हैं जो अपनी पत्नी केंडरिया के साथ इंजॉय कर रहा होता है यहाँ पर उसकी पत्नी पी को बताती है कि बेसक उन लोगों ने ट्रॉय से चुटकारा पा लिया है लेकिन फिर भी उसे दिखाना होगा कि एक छोटी मचली भी बहुत कुश कर सकती है और उसे चोटी मचलीयों को लीड करना चाहिए ताकि वो आने वाली मुसीबतों का सामना खुद कर सके अगले सीन में हम देखते हैं कि ट्रॉय अपने साथियों के साथ तेजी से पी के इलाके की तरफ बढ़ रहा होता है तभी वो केकड़ा जिसका नाम पीरे होता है वो ट्राइक को अपने साथियों के साथ आता हुआ देख लेता है और वो ये बाते सभी को बता देता है ये खबर सुनते ही सब परिसान हो जाते हैं और अपनी जान बचाकर इधर उधर भागने लगते हैं लेकिन जब ट्राइक अपने साथियों के साथ पी के इलाके में आता है तो वो आगे नहीं जा पाता है क्योंकि जहां पी छोटे मचलियों के साथ रहता है उस जगा और समंदर के बीच में चट्टानों की एक दिवार होती है जिससे ट्रॉय पार नहीं कर सकता है इसलिए मजबूरी में उसे वहाँ से वापस जाना पड़ता है वही दूसरी तरफ हम पी को देखते हैं जो ट्राय को अपने इलाके में देखकर बहुत परिशान होता है तब ही वहाँ पर एक कच्छु आता है जो पी को बताता है कि उसने गहरे पानी में तीन सार को देखा वो वापस जरूर आएंगे लेकिन वो चिंता ना करे एक बार वो खुद जाकर ट्राय से बात करेगा इसके बाद वो कच्छु आतान के दिवार के पास जाता है जहाँ पर ट्राय भी होता है वो ट्राय से कहता है कि वो यहां से चला जाए और उन छोटे जीवों को अपनी जिन्दगी जीने दे इस पर ट्राय बोलता है कि वो लोग अब उससे नहीं बच सकते क्योंकि चार दिन बाद समंदर में जौर आने बाला है जिससे समंदर का पानी का लेवल बढ़ जाएगा तब वो उन लोगों पर हमला करेगा और तब उन्हें ये चट्टान की दिवारे भी नहीं बचा पाएगी इसके बाद वो अपने टेल से चट्टान पर एक जोरदार वार करता है जिससे चट्टान से पत्धर गिने लगते हैं और कच्वे को अपनी जान बचा कर भागना पड़ता है और धमकी देने के बाद ट्राय वहाँ से चला जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि सभी मचलियां पूरी तरह से डरी हुई है तभी वहाँ पर कच्वा आता है जो सबको बताता है कि इस बार मामला कुछ ज़्यादा गंबीर है लेकिन वो लोग चिंता ना करें वो इसका कोई ना कोई हल जरूर निकाल लेगा तभी वहाँ पर पी आता है वो कच्वे के पास जाता है कच्वा पी से कहता है कि वो चिंता ना करे इस समस्या का भी कोई ना कोई हल तो जरूर निकलेगा इस पर पी कहता है कि ये कैसे संभव है चार दिन में जुआर आने बाला है और वो अकेला ट्राइको कैसे रोक पाएगा इस पर कच्छुव बोलता है कि तुम अकेले कहा हो तुम्हारे पास तो तुम्हें चाने वाली की पूरी फौज खड़ी है वो तुम्हारी बातों को मानते हैं और उन्हें जरूरत है एक सही कैप्टन की और वो तुम हो तुम अगर इन्हें ट्रेंनिंग दोगे तो यह युद के मैदान में तुम्हारा साथ जरूर देंगे कच्छुए की बात मानकर फी सभी छोटे छोटे जीवों को ट्रेंनिंग देना शूरू कर देता है अब एक दिन ट्रेनिंग देने के दोरान एक समुद्री साप इने देख लेता है और वो इस बात को Troy को बता देता है ये बात जब Troy को पता चलती है तो वो एक प्लान मनाता है वो उस मचली को जिसने उसे उसके पिंजरे से चुड़ाया था उसे माने के लिए उसका पीछा करने लगता है और वो भाकते भाकते पी के इलाके में आ जाती है जहां Troy नहीं आ सकता और जब पी ये सब देखता है तो वो उस चोटी मचली को अपने साथ रहने दे देता है और इस परकाट Troy का प्लान काम्याब हो जाता है और अब पी के बीच में Troy का एक आदमी होता है जो उनकी पलपल की हर खवर Troy को देता रहेगा इसके बाद हम देखते हैं कि पी सबी छोटे जीवों को युद्ध अभ्यास करा रहा होता है लेकिन कोई भी खुद पर अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पा रहा था और इसी दोरान एक मचली वहां खराब बले पंडूबी के अंदर चली जाती है और अगले हिपल पंडूबी में से एक मिसाइल निकलती है जो पास के एक चट्टान से टकराती है जिससे एक जोरदार बलाश्ट होता है लेकिन खुसकिसमती से इस दुरगटना में किसी की जान नहीं जाती है अब यहां पर वो मचली जिसको ट्रॉय ने जैसुसी के लिए भेजा था जिसका नाम रॉनी होता है वो दिरे दिरे सभी जीवो को अपनी चिकनी चुपडी बातों में फसाना सुरू कर देता है और देखते ही देखते वो सबका फेवरेट बन जाता है अब एक दिन जब पी सभी को ट्रेनिंग दे रहा होता है तब ही वहां पर रॉनी आता है जो पी से कहता है कि सभी जीवो के पास अलग-अलग सकतिया है तो क्यों ना एक प्रोग्राम का आयोजन किया जाए जिसमें सभी जीवो अपने अपने टैलेंट का परदर्शन करेंगे और इस परकार सभी को अपने पावर्स के बारे में पता भी चल जाएगा और उसे ट्रेनिंग देने में आसानी होगी रॉनी का ये प्लैन सबको बहुत पसंद आता है इसके बाद एक प्रोग्राम का आयोजन होता है जिसमें सभी जीवो अपने अपने टैलेंट का परदर्शन करते हैं वहीं दूसरी तरफ रॉनी ये सारी बाते ट्रॉई को भी बता देता है रॉनी की बात सुनकर ट्रॉई बहुत खुस होता है और कहता है कि ऐसे ही कुछ दिन और वो उन लोगों को फसा कर रखे उनका काम बस होने ही वाला है अगले सीन में हम पी की वाइफ केंडरिया को देखते हैं जो पी से कहती है कि अब तुम मेरे साथ नहीं रहते इस पर पी कहता है कि उसे पूरे इलाके की रच्छा करनी है और ट्रॉय एक बर फिर से उसे हासिल करने की कोसिस भी कर रहा है यह सुनकर केंडिया कहते हैं कि ठीक है उसे उस पर पूरा भरोसा है वो जरूर अपने मकसद में काम्याब होगा उधर रौनी सभी छोटे जीवो का ओडिसन ले रहा होता है जहांपर सारे जीवाजी वो गरीब काना में दिखा रहे थे वहीं पी अपने कुछ दोस्तों के साथ उस पुरानी पंडूबी के अंदर होता है जो अपने खास दोस्तों के साथ मिलकर उस पुराने पड़े जाल की मदद से एक ट्रैप बनाने की कोसिस कर रहा होता है ताकि वो ट्रॉय को इसमें फसा सके यहां पर पी का बेटा अपने ए केंडरिया पी से मिलकर बहुत खुश होती है और कहती है कि तुमने देखा कि ओडिशन में सभी कितने खुश थे उसने आज दक इन सब को इतना खुश कभी नहीं देखा इस पर पी कहता है कि यह सब तो ठीक है लेकिन उसे इस बात पर भी ध्यान देना चाहिए कि ट्रॉय उन पर हमला करने आ रहा है और उन्हें लड़ने की तहियारी करनी चाहिए लेकिन तभी रॉनी पी की बात बीच में काट कर कहता है कि कल ओडिशन का अंतिम दिन है और उसे लगता है कि उसे इन फालतों बातों पर ध्यान नहीं देना चाहिए यह सुनकर कैंट्रिया भी पड़ चुका है उसने उन्हें सिखाने की पूरी कोसिस की लेकिन कोई फायदा नहीं उसे विश्वास नहीं हो रहा कि केंड्रिया रौनी का साथ दे रही है इस पर कच्छुआ बोलता है कि कोई बात नहीं समय के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा इसके बाद वो पी को एक ज सीधा उस जगह पे भी जहान पर उसने ट्रैप बनाया होता है वह ट्रैप को बहुत मुस्गल से किसी तरह एक्टिवेट कर देता है और अपने दो करीबी सार्थि Vallahi को ट्रैप करने के लिए बाहर तैनाथ कर देता है और उन्हें सक्त हिदायत देता है कि कोई भूलकर भी उ सारी बाते सुन रहा होता है और वो यह सारी बाते ट्रॉई को जाकर बता देता है जिस पर ट्रॉई कहता है कि तुम किसी भी तरह से उस ट्रैप को बरवात कर दो नहीं तो वो उसे जिंदा नहीं छोड़ेगा इसके बाद राष्टे में उसे एक मचली मिलती है जो बहुत डर करता है और कहता है कि आज ओडिसन का फाइनल दिन है जो भी उस गुफा से रेड क्लिफ को सबसे पहले लाएगा वही विजेता होगा रॉनी की ये बाते सुनकर सभी जीव तेजी से गुफा की तरफ बढ़ने लगते हैं दरसल रॉनी इसी बाहने से पीके बनाए गए गए ट्रैप को बरबाद करना चाहता था अब सभी जीव गुफा के अंदर चले जाते हैं और रेड क्लिफ को लेकर वहां से निकल जाते हैं यहां पर पी के लोग इन्हें रोकने की पूरी कोसिस करते हैं लेकिन वो ऐसा करने में असफल रहते हैं अगले सीन में हम रॉनी को दे के जाने का समय हो चुका है यह सुनकर केंड्रिया बोलती है कि यह कहीं नहीं जाएगा और इस पर उन सबको पूरा वरुसा है कि वह उनका दुख्मन नहीं है और अगर उसे इससे दिक्कत है तो वह यहां से चला जाए यह सुनकर पी पूरी तरह से तूट जाता है और वो सुन लोगों को नाच गाने में फसा कर रखो आगे वो देख लेगा कि उसे क्या करना है इसके बाद हम पी को देखते हैं जो कच्छवे के पास जाता है लेकिन कच्छवा एक जादवी दुनिया में चला गया था उदर रौनी अपनी बातों में सब को फसा कर रखता है पी कच कर भी कुछी को धूंडते हुए चक्टान से बहार आजाता है पर तब इसके ऊपर ट्राई का हमला होता है लेकिन इससे पहले कि वो पी को मारता वहां पर कच्छवा आ जाता है जो पी को बचा कर वहां से ले जाता है अब एक दिन रौनी के अंड्रिय को दांस सिखाने के चटान के उस पार ले जाता है और वो उसे ट्रॉई के हवाले कर देता है लेकिन तब तक रॉनी को भी समझ में आ जाता है कि वो ये सब सही नहीं कर रहा है उधर पी कच्वे से कहता है कि इस समय उनकी हालत बहुत खराब है कल ट्राय उन पर हमला करने वाला है और अभी तक उनके पास कोई योजना नहीं है तब ही वहाँ पर दो मचली रोनी को पकड़ कर लाते हैं और वो रोनी की पूरी असलियत पी को बता देते हैं रोनी के असलियत जानकर पी बहुत गुस्टा होता है लेकिन इससे पहले की पी रोनी को मारता रोनी अपनी गलती मान लेता है और वो अपनी गलती को सुधारने का एक मौका मांगता है रोनी के बाद सुनकर पी उसे माफ कर देता है इसके बाद ये सबी मिलकर काम करना सुरू कर देते हैं ये अपने ट्रैप को एक बार फिर से बनाते हैं और किसी तरह केंड्रिया को ट्रॉय के चंगुल से चुड़ाने की कोसिस करते हैं लेकिन इससे पहले कीपी केंड्रिया को ट्रैक के चंगुल से बाहर निकाल कर वहां से भागता वहाँ पर ट्राइक के साथ ही आ जाते हैं जो पीपर हमला कर देते हैं लेकिन वो किसी तरह से बहुत मुश्किलों का सामना करते हुए केंड्रिया को लेकर वहाँ से निकल आता है और जब ट्रॉय के साथ ही उसके पीछे जाने लगते हैं अग की गहरी खाई के पास पहुचता है और वो उस खाई में चलांग लगा देता है दूसरी तरफ हम ट्रॉय को देखते हैं जो अपने लोगों के साथ मिलकर पीपर हमला कर देता है और वो एक एक करके सभी को मानना सुरू कर देता है और एक पल ऐसा भी आता है जब ट्राई पी को माने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पर एक चमकता हुआ ड्रैगन आ जाता है जिसके सीपर वह कच्छुआ बैठा होता है जो ड्रैगन को कंट्रोल कर रहा होता है ड्रैगन के आने के बाद पी का पच्छ भारी पढ़ने लगता लेकिन तभी ट्राइ पीछे से हमला करके कश्वा को नीचे गिरा देता है जिससे उसके हाथ से ड्रैगन का कंट्रोल छूड़ जाता है अब ट्राइ और उन सारे छोटे जीवों के बीचे एक खदरनाक युद्ध होता है और इसी फाइट के दौरान ट्राइ पीका पिछा करत जाती है और वो दद के मारे वहीं फड़ पड़ाने लगता है वहीं प्रियपनी पत्निक इंडिया को वापस पाकर बहुत खुश होता है और सभी छोटे मचलिये ट्राइ से पीछा छूटने पर बहुत खुश होती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं कत्म हो जाती है तो व एड जएपसे ऺड़ाने लिए येडियो घंट ट्राइकता है और रिंट तरान ट्राइकन आपड़ाने ट्रत खुश कातो विवा और श्यूंग जब को आफ पूचित सब्सक्राशन